प्रेम नाम है मेरा, prem Chopda.
गाँव में बेटी के हाथ पीले करने हैं।
अरे बेटी के हाथ पीले करने हैं या खुद का मुँह काला करना है, इससे मुझे क्या लेना देना है? पहले ये बता, लौटाएगा कब ब्याज काट के?
छह महीने बाद लौटा दूँगा साहू जी।
हम महीने का दस टका ब्याज लेता है ब्याज काट के, ये तो मालूम है ना तुम्हें?
बॉलीवुड के हैंडसम हंक विलन prem Chopda ने करियर में कई हिट फिल्मों में काम किया है। एक्टिंग की दुनिया में ये हीरो बनने का सपना लेकर आए थे, लेकिन मजबूरी में उन्हें विलेन के रोल निभाने पड़े। हेमा मालिनी तो उन्हें देखते ही थर-थर कांपने लगती थी। इस बात का खुलासा खुद एक्ट्रेस ने किया था। हिंदी सिनेमा के खूंखार विलन prem Chopda ने हिंदी और पंजाबी फिल्मों में काम कर खूब नाम कमाया। मालिनी तो उनके सेट पर आने के बाद इतना डर जाती थी कि अपने डायलॉग तक भूल जाती थी। एक्टिंग की दुनिया में जब भी किसी विलेन का जिक्र होता है तो दिग्गज अभिनेता prem Chopda का नाम जरूर शामिल किया जाता है, लेकिन बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि वह कभी निगेटिव किरदार नहीं निभाना चाहते थे।
जोड़ा, मैं चाय बना के लाती हूँ।
हाँ जाओ। वाह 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 वाह, आप लोग कितने महान हैं, अपनी बेटी के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते। आपकी घड़ी में क्या बजा है?
साढ़े तीन बजे बेटे। क्यों?
<laughs> लो कर लो बात, एक अपनी चुनेदानी जो पिछले 24 वर्षों से बराबर 12 बजे का टाइम दे रही है।
लेकिन खुद को इंडस्ट्री में बनाए रखने के लिए और वक्त की नज़ाकत को समझते हुए prem Chopda ने निगेटिव रोल निभाना शुरू कर दिया था। बाद में इन निगेटिव किरदारों की वजह से ही उन्हें इंडस्ट्री में अलग पहचान भी मिली।
हीरे, इस माल का सौदा तो सेठ सुलेमान के साथ हो गया था, इसका सौदा किसके साथ होगा?
prem Chopda ने खुद अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि करियर की शुरुआत में तो वह हीरो बनना ही चाहते थे।
आप हम सब जानते हैं कि ये फिल्म इंडस्ट्री में हीरो बनने के लिए आए थे लेकिन दर्शकों की खुशकिस्मती समझ लीजिए कि विलन बन गए।
जी। खुशकिस्मती।
जी।
यही सपना लेकर वह इंडस्ट्री में आए थे। बतौर हीरो उन्होंने कुछ पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। उनकी ज़्यादातर फिल्में फ्लॉप साबित हुई। फिर उनके साथ कई लोगों ने इंडस्ट्री में कदम रखा। वो सभी इंडस्ट्री छोड़कर चले गए, लेकिन prem Chopda ने खुद को बनाए रखने के लिए हर तरह के रोल निभाए। बॉलीवुड की ड्रीम गर्ल यानी फेमस एक्ट्रेस हेमा मालिनी ने prem Chopda के साथ कई फिल्मों में काम किया है।
एक जमाने में हिंदी सिनेमा में उनका सिक्का चलता था, लेकिन एक फिल्म के दौरान जब भी prem Chopda साहब उनकी ओर देखते तो वह थर थर कांपने लगती थी। इस बात का खुलासा खुद हेमा मालिनी ने हाल ही में एक टीवी शो के दौरान किया था। इस दौरान उन्होंने फिल्म राजा जानी का जिक्र भी किया। इस फिल्म में उन्होंने धर्मेंद्र को जलाने के लिए prem Chopda के साथ एक गाना भी किया था। उस वक्त भी वह बहुत डर रही थी। prem Chopda की शादी एक्टर डायरेक्टर राज कपूर की पत्नी कृष्णा की बहन उमा से हुई है। prem Chopda और उमा की तीन बेटियां रकिता, पुनीता और प्रेरणा हैं। प्रेम की तीनों ही बेटियों ने एक्टिंग को करियर के लिए नहीं चुना। prem Chopda के सबसे छोटे दामाद बॉलीवुड के एक्टर शरमन जोशी हैं। आज भी लोग prem Chopda के किरदार को नहीं भूल पाए हैं। दोस्तों, आपको prem Chopda का कौन सा किरदार ज़्यादा अच्छा लगता है, वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।